हेलो फ्रेंड्स, मैं आज साल्विया का कटिंग्स लगाऊंगी। मेरे पास नहीं है साल्विया प्लांट और विंटर में भी मैं नहीं खरीद पाई, तो मैं कटिंग्स लेके आई हूँ कहीं से, इसी को लगाऊंगी। कटिंग्स काफ़ी छोटे हैं, देखिए आप लगाए तो थोड़े बड़े कटिंग्स लगाए, मुझे इतने ही छोटे मिले हैं, दो तीन कलर के हैं। तो इसको मैं तोड़ के पत्ते को हटा के पानी में भिगो के रखी थी और ये साफ फंगिसाइड का पानी है, इसको डाल के ही मैं मिट्टी को भिगो दूँगी। फिर कटिंग को मैं इसी में लगाऊंगी, पहले पानी डाल दूँगी ताकि इसके जो ब्रांचेस में मैं रूटिंग हार्मोन लगाऊं वो निकल ना जाए, इसीलिए मैं पहले ही पानी डाल दे रही हूँ। और जो ग्रो बैग में होल नहीं है उसमें आप होल कर लें, कोई भी पॉट में या ग्रो बैग में आप लगाएं तो होल ज़रूर करें, पानी एक्स्ट्रा अगर रह जाएगी तो होल से निकल जाएगी, प्लांट सड़ेगी नहीं। और आप कोई भी प्लांट का कटिंग्स लगाए तो पहले मिट्टी या जो कोकोपीट में लगाएंगे उसको पहले भिगो ले ताकि रूटिंग हार्मोन अपने जगह पे रहे। ऐसे रूटिंग हार्मोन ले लेनी है। और ब्रांचेस के जो पत्ते हैं बिल्कुल ही छोटी है देखिए, तो पत्ते सबको हटा लेनी है और नीचे के जो ब्रांच है उसमें थोड़ी सी रूटिंग हार्मोन लगा के मैं जो पहले से पानी डाल के भिगो के रखी हूँ मिट्टी को साफ फंगिसाइड मिला के उसी में लगाऊंगी। ये नॉर्मल गार्डन सॉइल है, सादा मिट्टी में लगाऊंगी। वैसे तो ये विंटर का प्लांट है, लेकिन मैं गर्मी में इसको कटिंग से ग्रो कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास साल्विया फ्लावर का प्लांट नहीं है, इसीलिए मैं ग्रो कर रही हूँ। और मैं इसको लगा के जो नीचे रूट में हार्मोन लगा रही हूँ, रूटिंग हार्मोन, उसको लगा के मैं बिल्कुल ही छायादार जगह में रख दूँगी ताकि इसके रूट आने के चांसेस हो और ये प्लांट ग्रो कर जाए। मैंने लगा लिए सारे कटिंग्स। अब मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को पक्का एक महीना बाद। तो पांच कटिंग्स लगाई थी जो बिल्कुल ही छोटे-छोटे थे, वो ग्रो नहीं हुए, सूख गए। वो मैं छायादार जगह में रखी थी फिर भी वो सूख गए, क्योंकि जो कटिंग्स मैं लाई थी काफ़ी छोटी थी, तीन इंच दो इंच के करीब थी। और ये दो बड़ी थी, ये दो बड़ी थी जो वो हेल्दी है और अच्छे से ग्रो हुई है, तो ये दोनों को लगाऊंगी और लगा के मैं इसी में से सीड्स बनाऊंगी जब इसके फ्लावर आएंगे। ऐसे तो विंटर का प्लांट है, मैं इसको ऐसी जगह में रखूंगी जहाँ ये इसको दो से तीन घंटा धूप लगे, वो भी सुबह का। और दोपहर का धूप मैं इसमें लगने नहीं दूंगी क्योंकि अभी मार्च अप्रैल महीना में बहुत तेज़ धूप आती है हमारे यहाँ। तो मैं ऐसी जगह में रखूँगी जहाँ सुबह का दो घंटा धूप लग जाए, उसके बाद मैं दोपहर को इसको शेडी एरिया में लगा के रखूँगी और ये दोनों प्लांट को बचा के रखूँगी। और इसी से देखिए इसमें अच्छा से रूट आई है और अच्छे से ग्रो किया है। तो ये दोनों प्लांट को मैं लगा रही हूँ। जो मिट्टी मैं ले रही हूँ पॉट में जो दिख रही है उसमें है गोबर की खाद, नॉर्मल गार्डन सॉइल, रेत और थोड़ी सी नीम खली। और पॉट के नीचे बहुत सारे होल हो, ऐसा पॉट आप चुने जो भी प्लांट लगाए। पॉट में अगर होल नहीं होगी, मतलब नीचे उसके ड्रेनेज सिस्टम नहीं रहेंगे, पानी उसके एक्स्ट्रा नहीं निकलेगी, तो कोई भी प्लांट मर जाएगी। तो आप लोग कोई भी प्लांट लगाए तो नीचे पॉट के नीचे होल होने चाहिए। अगर आप पॉट खरीद के लाते हैं तो उसमें होल नहीं है तो आप कोई लोहे का सरिया वगैरह गर्म करके बहुत सारे होल कर ले। उसके बाद जो नीचे होल दिखेगी वहाँ पे आप मीडियम साइज़ का कंकड़ या पत्थर रख दे, आधा इंच और आधा इंच मोटी वाली रेत रख दे। उसके बाद आप सॉइल मीडिया भरे, उसके बाद प्लांट लगाए।
देखिए ये दोनों प्लांट मेरे लग गए हैं और ये फूल को मैं तोड़ दूँगी। देखिए ऐसे ही फूल बनेगी जब ये प्लांट बड़ी होगी तो इसी में सीड्स बनेंगे तो मैं सीड्स कलेक्ट करके रखूँगी, अगले साल विंटर में लगाऊँगी और इस साल मैं ये प्लांट को ऐसे ही बचा के रखूँगी धूप से। और आप लोग भी ऐसे अगर कटिंग्स लगाना चाहते हैं तो अभी लगा सकते हैं, लेकिन लगा के आप शेडी एरिया में रखें और कटिंग्स थोड़े बड़ा लें। मेरे कटिंग्स काफ़ी छोटे थे, दो इंच तीन इंच ऐसे साइज़ के थे, तो इसीलिए तीन कटिंग्स मेरे ग्रो नहीं हुए, दो हो गए। तो आप अगर कटिंग्स लगाएंगे तो ऐसा कटिंग्स का चुनाव करें जिसका लंबाई करीब छः से आठ इंच हो और वो हेल्दी हो, और आप नॉर्मल गार्डन सॉइल में उसको लगा के रखें, रूटिंग हार्मोन लगा के नीचे में ऐसे छोटे ग्रो बैग में। उसके बाद अगर प्लांट लग जाए फिर आप ऐसे मिट्टी में गोबर के खाद, थोड़ी सी रेत और नीम खली मिला के लगा दें और जो पॉट में लगाएंगे उसमें होल ज़रूर होनी चाहिए, तभी आपके प्लांट अच्छे से ग्रो करेंगे। पॉट में लगाने के समय सभी पॉट प्लांट के लिए यही बात है, नीचे ड्रेनेज होल ज़रूर रखें पॉट में, तभी प्लांट अच्छे से ग्रो करते हैं। Bye friends, thank you.